अभी तक Ek Toofan Khatam नहीं हुआ था कि दूसरा शुरू हो गया। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ what if के ऑफिशियल ट्रेलर की। सच बताऊं तो मैं भी तुम लोगों की तरह लोकी सीरीज का मज़ा ले रहा था और पांचवा एपिसोड ख़त्म होने के बाद लास्ट एपिसोड का वेट कर रहा था। मतलब कि मेरा पूरा ध्यान था लोकी सीरीज की तरफ। और फिर अचानक से लॉन्च हुआ ये what if का ऑफिशियल ट्रेलर, जिसने सच बताऊं तो मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड किया। हालांकि what if का फर्स्ट लुक भी काफ़ी पहले लॉन्च हो चुका था, पर सच बताऊं यार तो मुझे उस फर्स्ट लुक ने इतना एक्साइटेड नहीं किया था जितना इस ऑफिशियल ट्रेलर ने किया, क्योंकि यार उस दो मिनट के फर्स्ट लुक में बहुत कम से कम चीज़ें रिवील की गई थी, पर इस ऑफिशियल ट्रेलर में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें रिवील की गई हैं। जैसे कि अपने टोनी स्टार्क को किलमॉन्गर ने बचाया। समझ रहे हो उसका क्या मतलब है? मतलब ना ही कभी वो अपने ही वेपन से जख्मी हुआ, और ना ही कभी वो केव में गया, और ना ही वो हेंसन से मिला, और ना ही उसने आर्क रिएक्टर बनाया, और ना ही उसने अपने ही बनाए हुए वेपन्स का मिसयूज होते हुए देखा। अब क्योंकि कुछ ऐसा हुआ ही नहीं तो सब कुछ बदल जाता है। मतलब यार यही सब तो रीजन थे जिसकी वजह से टोनी स्टार्क ने आर्क रिएक्टर बनाया था और अपने वेपन्स का मिसयूज देखकर अपनी कंपनी बंद करने का ऐलान किया था। प्लस वो अपनी लाइफ में सीरियस हुआ था। तो ओवरऑल देखा जाए तो टोनी स्टार्क के आयरन मैन बनने की जर्नी यहीं से स्टार्ट हुई थी। तो अब जब ऐसा कुछ हुआ ही नहीं तो सवाल ये आता है कि टोनी स्टार्क आयरन मैन बना कैसे, और बना भी या नहीं, और बना तो कैसा आयरन मैन बना, मतलब सीरियस टाइप वाला आयरन मैन या फिर रोमियो टाइप वाला आयरन मैन जिसे अपने अलावा और किसी की नहीं पड़ी थी। वैसे बना तो है, क्योंकि जब what if का फर्स्ट लुक आया था तो उसमें हमें वही डोनट खाते हुए वाला सीन दिखाया गया था। पर सच बताऊं तो यार मार्वल का कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि यार जब वो हमारा मूवीज में काट सकते हैं तो ये तो एनिमेटेड सीरीज है। प्लस सोने पे सुहागा ये है कि किलमॉन्गर टोनी स्टार्क के साथ है। अब पता नहीं यार आगे स्टोरी में क्या होगा और क्या नहीं, और टोनी स्टार्क आयरन मैन बनेगा भी या नहीं, और अगर बनेगा भी तो कैसा आयरन मैन बनेगा। और ट्रेलर के आगे के सीन्स को देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि किलमॉन्गर ही वकांडा का किंग बनेगा, क्योंकि आगे के ट्रेलर में तचाला स्टार लॉर्ड बना हुआ है और what if के फर्स्ट लुक में हमने ये देखा भी था कि योंडू ने वकांडा से तचाला को उठाया था, ना कि पीटर क्विल को। तो शायद ऐसा हो सकता है कि किलमॉन्गर टोनी स्टार्क के साथ मिलकर वकांडा पर कब्जा करने की कोशिश करे या कब्जा करके ही वकांडा का किंग बने। अब इस बात की पॉसिबिलिटी इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि ट्रेलर में हमने आगे किलमॉन्गर को वकांडा में लड़ते हुए देखा है, प्लस Background में कुछ रोबोट्स या कहूँ एंड्रॉयड रोबोट्स भी दिख रहे हैं, और इस टाइप के एंड्रॉयड रोबोट्स सिर्फ टोनी स्टार्क ही बना सकता है। ऐसे ही ट्रेलर में आगे बढ़ें तो हमें दिखती है कैप्टन कार्टर, ना कि कैप्टन अमेरिका। यानी सीधी सी बात है कि इस स्टोरी में super soldier serum Steve Rogers को नहीं बल्कि पैगी कार्टर पर यूज किया गया था।
तो इसलिए ये स्टोरी भी काफ़ी डिफरेंट होने वाली है। आगे बात करें तो हमें दिखता है अपना थॉर, पर यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि हमें अभी तक के दोनों ट्रेलर्स में सीरियस थॉर या कहूँ मैच्योर थॉर देखने को नहीं मिला है, जबकि इसकी जगह हमें वो थॉर देखने को मिल रहा है जो थोड़ा घमंडी और इमेच्योर सा है। अब तुम लोगों को ध्यान होगा कि जब थॉर वन में ओडिन थॉर और उसके हैमर को अर्थ पर भेज देते हैं, तब जब थॉर शील्ड वालों के पास अपना हैमर लेने के लिए वापस जाता है, तब वहाँ उसे पता चलता है कि वो अनवर्दी हो गया है। और इसके बाद ही थॉर वन का पूरा इवेंट क्रिएट हुआ था, जहाँ वो जेन से मिला और दोबारा वर्दी हुआ। तब जाके वो रियल थॉर बना, जहाँ उसे खुद से ज़्यादा दूसरों की चिंता थी। और ट्रेलर के इस छोटे से सीन को देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि ये वही सीन है जहाँ अनवर्दी थॉर अपने हैमर को उठाने की कोशिश करेगा और शायद उठा भी ले, क्योंकि हो सकता है कि स्टोरी की कई चेंजेस में से एक चेंज ये भी हो कि थॉर अनवर्दी ना हुआ हो और हैमर को उठा ले। और शायद इसी वजह से ट्रेलर में हमें सीरियस थॉर की जगह पार्टी थॉर दिख रहा है। या शायद ऐसा भी हो सकता है कि फिल कोल्सन या अपना बार्टन एक हॉकाई हैमर उठा ले। अगर ऐसा हुआ तो सच में ये पागलपन हो जाएगा, बिल्कुल नेक्स्ट लेवल। अब देखो यार, हो सकता है कि मैं गलत हूँ या हो सकता है कॉमिक में ऐसा कुछ हो चुका हो, पर देखो यार मैं कॉमिक नहीं पढ़ता और ना ही मुझे कॉमिक पढ़ने में कोई इंटरेस्ट है, तो अगर कुछ गलत हो जाए तो यार माफ़ कर देना। अब ट्रेलर में आगे बढ़े तो हमें और भी करेक्टर्स देखने को मिल रहे हैं, जैसे Hulk, Natasha Romanoff, Scarlet Witch, Spiderman, good और बैड डॉक्टर स्ट्रेंज, मतलब ईवल डॉक्टर स्ट्रेंज और हीरो डॉक्टर स्ट्रेंज। अब सच बताऊं तो यार मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये स्टोरीज अलग-अलग स्टार्ट तो होंगी, पर आगे जाके ये सारी स्टोरीज आपस में मर्ज हो जाएंगी। और इसका सीधा सा रीज़न ये होगा कि ईवल डॉक्टर स्ट्रेंज और हीरो डॉक्टर स्ट्रेंज की फाइट, क्योंकि ट्रेलर्स के कई सीन्स में हमें चीज़ें मर्ज होते हुए दिख रही हैं, जैसे कैप्टन कार्टर का मॉन्स्टर से लड़ना प्लस कैप्टन कार्टर का डॉक्टर स्ट्रेंज से मिलना। वैसे तो ये कहा गया था कि हर एपिसोड की स्टोरी अलग-अलग होगी, पर शायद ऐसा हो सकता है कि एपिसोड के लास्ट में कुछ ऐसा दिखाया जाए जिससे सारे एपिसोड लास्ट में मर्ज हो जाएं। अब पहले सीजन में टोटल टेन एपिसोड होने वाले हैं और दूसरे सीजन के टेन एपिसोड पर ऑलरेडी काम चालू हो चुका है। प्लस what if का ऑफिशियल पोस्टर भी लॉन्च हो चुका है, जिसमें हमें स्पाइडरमैन डॉक्टर स्ट्रेंज का क्लोक पहना हुआ दिख रहा है। तो यार what if की इस सीरीज में काफ़ी कुछ डिफरेंट होने वाला है और मेरे लिए तो सच में ये बहुत डिफरेंट होने वाला है, क्योंकि मैंने यार कोई कॉमिक नहीं पढ़ी है। तो बस यार आज के लिए बस इतना ही, और वेट करते हैं ग्यारह अगस्त का। और यार अगर इस वीडियो में कोई गलती हो गई हो तो माफ़ कर देना, और अगर मेरी वीडियोस में कुछ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत हो तो यार वो भी ज़रूर बता देना। तो यार मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।